Welcome to my channel Seema's food station. आज हम बनाने जा रहे हैं आलू की क्रिस्पी tikki chaat. तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। tikki chaat बनाने के लिए हम यहाँ 7 से 8 मीडियम साइज़ के आलू लेंगे, जिसे उबाल कर हम छिलका हटा लेंगे। छिलका हटाने के बाद इसे या तो हम कद्दूकस कर लेंगे या अच्छे से मैश कर लेंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, साथ ही आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच चिली फ्लेक्स। ये ऑप्शनल है, आप इसे स्किप कर सकते हैं। और स्वाद अनुसार नमक। और साथ ही ऐड करेंगे हम 2 चम्मच मैदा और साथ में ऐड करेंगे 1 चम्मच चावल का आटा और इसी के साथ ऐड करेंगे 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। आप इसके जगह इसे बारीक काट के भी डाल सकते हैं। और इन सबको हम अच्छे से इस तरह से मिला लेंगे। और अब ऐड करेंगे हम 1 चम्मच तेल और इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। बनाने के लिए हम यहाँ आलू की डो तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब इस डो से हम टिक्की बनाते हैं, जिसके लिए हम इस डो का एक बड़ा सा पोर्शन इस तरह से लेंगे और इसे हाथ से गोल करेंगे। गोल करते हुए इसे हम अच्छे से चिकना करेंगे। चिकना करने के बाद इसे दोनों हथेलियों के बीच में इस तरह से लेकर टिक्की का शेप देंगे और इसके किनारे को भी हम चिकना करेंगे। आप देख सकते हैं अच्छे से आलू की टिक्की बन के तैयार है। इसी तरह हम सारे टिक्की बना लेंगे। यहाँ हम सारे टिक्की बना के तैयार कर लिए हैं और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ, जहाँ हम इसे फ्राई करेंगे। और अब हम आलू की टिक्की को फ्राई करने के लिए एक पैन या कढ़ाई लेंगे और उसमें ऐड करेंगे हम तेल। तेल के गर्म हो जाने के बाद इसमें ऐड कर देंगे हम आलू की टिक्की इस तरह से। एक बार पलटने के बाद गैस के फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम दोनों साइड से पलटते हुए टिक्की को गोल्डन करेंगे। जब आलू की टिक्की को हम अच्छे से गोल्डन कर लेंगे उसके बाद हम इस तरह से इसे प्रेस करेंगे। उसके बाद हम इसे इस तरह से पलट लेंगे और दूसरे साइड से भी हम क्रिस्पी करेंगे। गैस का फ्लेम हम यहाँ मीडियम रखेंगे और दोनों साइड से पलटते हुए इसे अच्छे से क्रिस्पी करेंगे इस तरह से। क्रिस्पी होने के बाद इसे हम बाहर निकाल लेंगे।
इसी तरह हम सारे टिक्की बना के तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो एक बार में सारे टिक्की बना के तैयार कर लें और जब आपकी इच्छा हो tikki chaat खाने की, उस समय आप तेल में डाल के टिक्की को प्रेस करें और उसे दोनों साइड से अच्छे से क्रिस्पी कर लें। उसके बाद आप tikki chaat में यूज़ करें। इस तरह से एक बार पलटने के बाद हम गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर पलटते हुए हम दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन करेंगे। गोल्डन हो जाने के बाद इसे हम इस तरह से बाहर निकाल लेंगे। यहाँ हम सारे टिक्की बना के तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब हम प्रेस किए हुए टिक्की से tikki chaat बनाते हैं। तो इस तरह प्लेट में हम प्रेस किया हुआ टिक्की लेंगे जिसे हमने दोनों साइड से क्रिस्पी किया था और उसके ऊपर हम इस तरह से दही ऐड करेंगे अच्छे से। दही के ऊपर हम इस तरह से इमली का चटनी यूज़ करेंगे और इस चटनी के ऊपर हम धनिया चटनी इस तरह से यूज करेंगे। और इस tikki chaat के ऊपर हम इस तरह से प्याज और टमाटर ऐड करेंगे और इसके बाद हम फिर से इसके ऊपर थोड़ा सा दही ऐड करेंगे, साथ ही इमली की चटनी और धनिया की चटनी ऐड करेंगे। और इस tikki chaat के ऊपर हम इस तरह से काला नमक ऐड करेंगे, साथ ही ऐड करेंगे हम लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा, साथ में ऐड करेंगे भुना हुआ जीरा और लास्ट में इसमें ऐड करेंगे हम चाट मसाला इस तरह से। और अब इस tikki chaat के ऊपर हम इस तरह से सेव ऐड करेंगे चारों तरफ। आप अपने पसंद से सेव कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसके ऊपर फिर से हम थोड़ा सा दही ऐड कर देंगे, थोड़ी सी इमली की चटनी और थोड़ी सी धनिया की चटनी इस तरह से ऐड करेंगे। तो लीजिए, क्रिस्पी aloo tikki chaat बन के तैयार है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं फॉर इंस्टेंट नोटिफिकेशन।